हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। ये, ये है नई Toyota Urban Cruiser Hyryder. खास बात यह है कि एक टोटल डिफरेंट गाड़ी है, डिफरेंट सेगमेंट की गाड़ी है, डिफरेंट ही टेक्नोलॉजी यूज़ करी हुई है, उसके बारे में हम बातें करते हैं। इसमें हनीकॉम्ब पैटर्न का ग्रिल का यूज़ करा गया है, चारों तरफ नीचे व्हील की क्लैडिंग दे रखी है जिससे गाड़ी में रिजिड लुक आती है। और गाड़ी का जो सेगमेंट है काफ़ी अपराइट सेगमेंट है, मतलब ऊंचा है बोनेट, कमर तक आता है लोगों के। और गाड़ी का बोनेट बड़ा भी है, ऐसा नहीं कि छोटा बोनेट है, बड़ा बोनेट है। एलईडी का पूरा प्रॉपर सेटअप है, हर जगह पे एलईडी लाइट्स यूज़ करी हुई हैं। Turn indicator with ORVM foldables हैं, ग्लोसी ब्लैक के अंदर है, हाइब्रिड की बैचिंग है। और बोनेट जो गाड़ी का जो लॉन्चिंग कलर है वो है रेड और ब्लैक, जो मुझे देखने में काफ़ी अच्छा लगा। एक टोटल डिफरेंट टाइप की गाड़ी है। हमें क्या चाहिए गाड़ी में, माइलेज ज़्यादा चाहिए, माइलेज गाड़ी में इसमें हमें ज़्यादा मिलेगी क्योंकि इसमें सेल्फ चार्जिंग है। आपको गाड़ी वो अलग से चार्ज नहीं करना पड़ेगा, गाड़ी चलते चलते ही चार्ज हो जाएगी। और उस बैटरी पैक की वजह से हमें थोड़ा सा फ्यूल एफिशिएंसी ज़्यादा मिलेगी। गाड़ी के बूट स्पेस की बात करें तो एक हमें हम्प देखने को मिलता है। एक्चुअली इसके नीचे एक बैटरी पैक लगाया हुआ है जो गाड़ी में यूज़ हो रहा है, लेकिन आप इस बूट का अच्छे खासा से यूज़ कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ नीचे वाली ट्रे ऊपर सेट हो जाएगी, जिससे पूरा प्रॉपर एक यूनिफॉर्म पैटर्न में आ जाएगा बूट, तो आपको इसका पता भी नहीं चलेगा कि हम कहाँ गया। यानी कि इसमें दो लीवर्स लगाए हुए हैं जिसमें आप प्रॉपर एक यूनिफॉर्म बूट भी बना सकते हैं एक जैसा। गाड़ी की रियल रियर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ भी हमें क्रोम का इंसर्ट देखने को मिल रहा है, जो कि गाड़ी में काफ़ी अच्छा लुक हमें दे रहा है। शार्क फिट एंटीना है और पैनारोमिक सनरूफ है। गाड़ी के टायर सेक्शन की प्रोफाइल की बात करें, आर सेवनटीन का है। चारों ही टायरों में हमें डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। और ये व्हील क्लैडिंग वगैरह इनकी वजह से गाड़ी में एक रफ लुक सी आ जाती है, रफ एंड टफ लुक गाड़ी में हमें देखने को मिलती है। और जो गाड़ी के डोर्स हैं उसमें लेदर का आपको स्टाइल देखने को मिलेगा, ग्लोसी पियानो ब्लैक का इंसर्ट है पावर विंडोज़ के स्विचेस के पास। चारों ही डोर्स में बोतल होल्डर्स हैं। जो गाड़ी का रिक्लाइन एंगल है पीछे बैठने का वो भी अच्छा है। इसमें दो जने आराम से बैठे हुए हैं, तीन भी बंदे आराम से इसमें कंफर्टेबल ट्रैवल कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गाड़ी का जो डोर है वो काफ़ी अच्छा है, थर्ड की आवाज़ ठीक है। अब जो Build Quality काफ़ी बेटर हो गई है, और भी ज़्यादा बेटर है। रिक्वेस्ट सेंसर है दोनों ही डोर्स पे, और जैसे आप खोलेंगे इसमें भी आपको वही सेम पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। इसमें थ्री टोन इंटीरियर आपको देखने को मिल रहा है, ब्लैक है, फिर ये सिल्वर की लाइन है, उसके बाद नीचे ब्राउन कलर का आपको लेदर टाइप में मटेरियल देखने को मिल रहा है। गाड़ी की सीट्स बकेट टाइप में है, आपको इजीली होल्ड कर लेती हैं। आप जब बैठते हैं तो कंफर्टेबल फील कराते हैं, आपको एहसास होता है कि आप आप ऊंची गाड़ी में बैठे हुए हैं। जो गाड़ी का जो आर्म रेस्ट है उसमें भी काफ़ी अच्छा खासा स्पेस है, दो कप होल्डर्स हैं, ईवी मोड है, यहाँ पर वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन है, ड्राइव मोड है, ऑटोमेटिक गियर्स है, वायरलेस चार्जिंग पैड है। और गाड़ी के अंदर जो स्विचेस हैं वो एज it is same है, चाहे वो मारुति के हों चाहे टोयोटा के हों, सेम वेंडर से मुझे लग रहा है कि लिए हुए हैं। ग्लोसी ब्लैक का यहाँ यूज़ करा हुआ है, टच स्क्रीन काफ़ी बड़ा है और जो आगे का हुड है वो आपको क्लियरली विजिबल होता है। लाइट्स दोनों यूज़ करी हुई हैं। पैनारोमिक सनरूफ हमें काफ़ी बड़ा देखने को मिला, जो कि एक अच्छी बात है। गाड़ी में काफ़ी लाइट्स का आ जाती है उससे। ग्लव बॉक्स की क्वालिटी है, स्पेस भी अच्छा खासा है। ड्राइवर साइड की अगर हम बात करें तो जैसे आप खोलते हो विंडो तो यहाँ भी आपको पियानो ब्लैक देखने को मिल रहा है। स्विचेस की quality same as it is है यूँ क्यों। और इस यहाँ भी हमें थ्री टोन देखने को मिल रहा है। बोतल होल्डर आप यहाँ रख सकते हैं। यहाँ पर आपको मैनुअल एडजस्टेबल सीट्स मिल जाती हैं एट वे, लेकिन आप इसको पावर में नहीं कर सकते, आपको मैनुअल ही करनी पड़ेगी। गाड़ी का जो इनरेस्ट है वो ठीक है, आप आराम से इसमें बैठ सकते हो। यहाँ आपको गाड़ी के 360 डिग्री कैमरास के व्यूज़ मिल जाएंगे, एच यू डी डिस्प्ले मिल जाएगा, पावर का डिस्प्ले मिल जाएगा, टोटली डिजिटल डिस्प्ले है, एनालॉग का कहीं यूज़ नहीं करा हुआ, जो कि एक फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन हमें मिल रहा है देखने को। डी कट स्टेयरिंग नहीं है, राउंड स्टेयरिंग है। अगेन जो इसका स्विचेस है और जो स्टाइल है, पैटर्न है, मारुति से रिजेंबल कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये टेक्नोलॉजी शेयर कर रहे हैं आपस में, उस वजह से आपको काफ़ी कुछ सिमिलैरिटीज़ गाड़ियों में देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आपको वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन मिला हुआ है, जो कि एक अच्छा है। ईवी मोड है, ड्राइव मोड है, सीवीटी गियर बॉक्स भी आपको यहाँ अवेलेबल हो जाएगा। ये ऑटोमेटिक एसी गाड़ी में है। अंदर छोटा छोटा है ना क्रोम का यूज़ करा है गाड़ी के अंदर, जैसे एसी वेंट्स के बीच में क्रोम्स हैं, जो कि एक अच्छा खासा फील कराती गाड़ी के, एक प्रीमियम फील करा देती गाड़ी को। और जो गाड़ी की जो मतलब फिट एंड फिनिशिंग की बात करें इंटीरियर की, वो काफ़ी ही मतलब ठीक है। <clears throat> उसमें यह नहीं है कि इसमें कहीं भी आप किसी भी चीज़ से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, किसी भी फिनिशिंग से, कोई फिनिशिंग में गैप हो, कुछ नहीं है ऐसा। और बात करें पीछे भी लाइट दे रखी है, दोनों डोर्स पे लाइट है, जो कि एक अच्छा खासा मतलब प्रीमियम गाड़ी बनाने की कोशिश करी गई। इसमें भर भर के फीचर्स दे रखे हैं।
गाड़ी का जो स्टेयरिंग है उसको आप अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं, फोर वे एडजस्टेबल है। रैक इसमें ऊपर नीचे भी हो जाएगा और आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। गाड़ी का जो इंजन है वो 1460 सीसी, दो ऑप्शन है, नेचुरल के सीरीज इंजन लो फोर सिलेंडर वाला, ये 1490 सीसी थ्री सिलेंडर toyota ने जो खुद का डेवलप करा हुआ है, जिसके साथ ये हाइब्रिड पैक आता है, वो 1490 सीसी में आता है। गाड़ी का ये कलर है, कलर ऑप्शन काफ़ी अच्छे हैं, ब्लैक में, रेड में, जो कि ऑफिशियल लॉन्च करा हुआ कलर है, अच्छा है। एक मिनी फॉर्च्यूनर हमें देखने को मिल रही है। ये ग्रे कलर है, ग्रे कलर भी आजकल काफ़ी चल रहा है, ट्रेंडिंग के अंदर है ग्रे कलर, कहने का मतलब है। इसमें भी आपको गाड़ी काफ़ी अच्छी रहेगी। और ये आपका सिरामिक ग्रे कलर आ गया, चारों तरफ से आप देख सकते हैं। फिर आएगा सिल्वर कलर, डिफरेंट डिफरेंट आपको इसमें ऐप के अंदर ही दिख रहा है कि टोटल कलर आप बताइए कमेंट करके कि आपको कौन सा कलर अच्छा लगा। ये वाइट एंड ब्लैक का आ जाएगा। उसके बाद अगला जो कलर है इसका मिडनाइट ब्लैक प्लस रेड का है, जो कि गाड़ी का ऑफिशियल लॉन्चिंग कलर है। उसके बाद गाड़ी में वाइट कलर आ जाएगा, प्रॉपर वाइट। वाइट में भी अच्छी लगती है गाड़ी, लेकिन आजकल काफ़ी कॉमन हो गया है वाइट, काफ़ी लोगों को पसंद भी आता है। फॉर्च्यूनर ज़्यादातर वाइट में ही ज़्यादा चलती है, तो लोगों की अपनी अपनी चॉइस है किसको क्या कलर पसंद आ जाए। लेकिन यहाँ पर आपको भर भर के ऑप्शन दिए हुए हैं कलर्स के, ड्यूल टोन कलर के भी काफ़ी हैं, वाइट और ब्लैक का, प्रॉपर ब्लैक का देखिए एकदम डार्क हो जाता है। उसके बाद आपको पूरा कंप्लीट रेड का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्लू का ऑप्शन मिल जाता है। अलॉय व्हील्स का जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है, अट्रैक्टिव है, मतलब हर कलर के साथ है ना, मतलब ध्यान इसी पर ही जा रहा है। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का प्यार हमारे साथ ऐसे ही बना रहे। धन्यवाद, thank you so much.